हेलो दोस्तो गुड बॉर्निंग और स्वागत है आपका आज की ताजा खवर में इस वीडियो में हम लोग हिंदू और इंडियन एक्सपेस के एडिटोरल्स को डिसकस करते हैं तो आज है 6th of June और Saturday है तो इसलिए जादा एडिटोरल्स नहीं है पर फिर भी important एडिटोरल्स है तो यहाँ पर है कि give me 6 hours to chop down a tree and I will spend the first force sharpening the axe यहाँ पर और यह जो particular court है यह किनों ने दिया है तो यह Abraham Lincoln ने दिया है तो आप समझ सकते हैं court से क्या मतलब है कि maximum time हमारा जो है किसी भी goal को achieve करने के लिए तो उसके लिए preparation में हमारा maximum time जाना चाहिए rather than आप जो action लेने की बात कर करते हो ठीक है तो यहाँ पर वही इन्होंने बोला है कि अगर इनके पर 6 घंटे होंगे किसी भी tree को काटने के लिए तो उसके preparation में यह maximum time एक तरह से देंगे और जो भी उनका एक तरह से आप बोल सकते हो जो भी इनका instrument होगा या जो भी उनका weapon होगा उसको वो एक तरह से सह सही करने के उपर में सबसे पहले focus रहेगा और इसके बाद ही वो कोई भी action लेंगे तो obviously इनका जो यह particular action है इससे क्या होगा कि result एक बहुत ही अच्छा result और positive result आएगा ठीक है तो यह काफी अच्छा कूठ है और इसको आप बिल्कुल आप अगर हो सके तो आप समझेगा और implement करने की भी कोशिश करिएगा तो चले अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो इनको तो आप जानती होंगे मेरे ख्याल से और इनके पास एक बहुत ही अच्छा खासा information है आपके लिए ठीक है information क्या है कि हम लोग अल्रेड़ी जानते है कल dates आ चुकी है prelims की और बोला गया है क 4th of October को होगा ठीक है तो अभी आपके पास around काफी अच्छा कासा समय है 121 days के आसपास है तो यहां पर इस 121 days में अगर आप देखो तो around 30 to 45 days जो है आप आराम से इस्तमाल कर सकते हो mains preparation के लिए ठीक है तो इस reason से मैंने क्या सोचा है मैंने सोचा है कि अब से editorial analysis और साथ के से attempt करना है इसके लिए मैं आपको कुछ rules and regulation पहले ही बता देता हूँ ठीक है और उसी rules and regulation को आप follow करेंगे नहीं तो फिर वही होगा कि मतलब clutter नहीं होना चाहिए कोई भी mess create नहीं होना चाहिए इस चीज से related पहली चीज question आपको इस particular video में मिलेगा आपको question चानल पर share नहीं मिल जाएगा क्योंकि जो questions रहेंगे वो editorial से बनी रहेंगे जो उस दिन के रहेंगे या फिर news analysis से बनी रहेंगे जो उस दिन के रहेंगे तो पहली चीज होगी कि question आपको video के form में मिलेगा नहीं वो description में मिलेगा नहीं आपको channel पर मिलेगा ठीक है पहला rule दूसरा rule अगर आप analyze करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको पहली चीज जो करनी पड़ेगी वो PDF के format में होनी चाहिए ठीक है PDF के format में आप अगर लिख के भेजेंगे तो वो analyze हो जाएगा ठीक है और कहां पर आपको share करना है तो obviously आप discussion group पे डालेंगे उसको तो इसलिए हमारे discussion group को ज आप से करेंगे और question number क्योंकि दो ही question रहने वाला है तो question 1, question 2 और date रहेगा ठीक है और जब अगर आप answer लिख रहे हैं obviously हाथ से लिखेंगे तो हाथ से लिखने के time पे आप हो सकता है कि question के ऊपर में अपना नाम लिख सकते हैं जिससे हम लोग को आसानी हो अब यहाँ पर आ आरी copies को देखना possible नहीं होगा क्योंकि maximum लोग अगर लिखेंगे तो possible नहीं हो पाएगा आपके practice के लिए है तो इस case में क्या होगा कि peer review करवाय सकते हैं हम लोग ठीक है तो peer review का benefit होगा कि आप दूसरे के question को दूसरे के answer को पढ़ भी सकेंगे और उसके अलावा मतलब हम लो motive है वो motive रहेगा कि हम लोग आपको practice करवाना चाहते हैं ठीक है राधर आपको 100% spoon feeding के जगह पे हम लोग practice करवाना चाहते हैं हम लोग spoon feeding नहीं कराना चाहते है spoon feeding से कोई फायदा नहीं होगा आपका भी benefit नहीं होने वाला है maximum अगर आप self practice करते हैं तो वही सबसे अच्छा र मिलेगा कि आपको peer review मिल जाएगा पहली चीज हम लोग भी free time में अगर time मिलेगा तो हम लोग भी review कर देंगे और साथ के साथ आपका एक regularity आजाएगी answer लिखने की ठीक है और videos में होगा क्या कि videos में आपको current कहीं answers और questions मिलेंगे ठीक है questions मिलेंगे एक तरह से तो आपको अब रही बात question कब आपको दिखाया जाएगा तो इसकी कोई guarantee नहीं है ठीक है कि आपको start of the video में मैं नहीं दूँगा नहीं आपको end of the video में दूँगा आपका काम यह रहेगा आपकी duty रहेगी at least आप इतना support हम लोग को कर सकते हो कि आप video को पूरा पूरी तरह देखो पूर और इसके अलाबा आपको एक और चीज़ बता देता हूँ क्योंकि अब debate एक और उठेगी के Hindi और English का के Hindi medium के भी students है हमारे साथ और English medium के भी students है तो Hindi medium और English medium के students को मैं यहीं बोलना चाहूँगा चुकि मेरा English medium है तो मैं आपको question जो है वो English में ही दूँगा ठीक है पर आप क question को आपको बताऊँगा तो वह आपको Hindi में भी बता दूँगा कि Hindi में इसका meaning क्या होगा और इस question में क्या demand है तो इसका benefit क्या होने वाला है तो इसका benefit होगा कि Hindi medium के student भी answers दिक सकते हैं और हाँ आप Hindi medium के लिखोगे तो भी हम लोग analyze कर देंगे कोई दिकत की बात नहीं क्यो जो भी rules and regulations बताएगे हैं उसको पूरी तरफ follow करिएगा एक और चीज़ आप personally message नहीं करेंगे अपना जो भी आपका question और answer है आप personally नहीं भीज़ेंगे किसी भी admin को ठीक है आपको group पही भीजना है personally आप भेज़ेगा तो वह review नहीं होगा यह पहले आपको बता दे रहा हू तो यह जो इतने भी rules हैं यह इसलिए बनाया जा रहे हैं ताकि हमारा load कम हो हम जादा परिशान नहों और आपका जो practice है वो practice बना रहे हम लोगों को भी अगर आसानी मिलेगी तो हम लोग obviously आपका review भी कर पाएंगे easily और सारी चीज़े एक तरसे मतलब smooth ली चल पाएंगी त क्योंकि अब आपको जरूरत है कि mains का भी preparation आपको साथ में करना है जादा समय नहीं है end के दो मन्त में अगर आपका pre हो जाता है और आखरी के दो महीने में पढ़ाई करना चालो करोगे mains के लिए तो बहुत परिशान हो जाओगे और फिर frustration बहुत जादा आ जाता है क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ तो यही reason है आप प्लीज आप जो भी आप कहा जा रहा है आपको जो भी बताया जा रहा है उस चीज को follow करिए और आगे बढ़ने की कोशिश करिए तो चले यह मेरा मैंने नहीं बोला यह मियू का plan है ठीक ह है कि please आप लोग दूसरे की काम को आप खुद पर ना लो और over helpful नहीं बनना है यहाँ ठीक है क्योंकि आप पाकी लोगों को महिनत करने दो आपने अगर देख लिया तो आपका duty यह बनेगा कि आप question को answer लिख के भेजो ठीक है आपकी duty यह रहेगी rather than दूसरे लोगों की मद helpful ना बने screenshot अगर आप group पे डालेंगे तो obviously वह delete करना परेगा admins को तो आप यह जो rules and regulation है थोड़े stricts है मुझे पता है strict rules and regulation है पर इसको follow करने की आपको ज़रूरत है क्योंकि spoon feeding is not possible अगर इससे होगा क्या इससे होगा क्या कि आपका जो spoon feeding का एक तरह से अगर आप देखोगे administration करें अभी से ही तो इसके लिए हम लोगों ने यह जो है बनाया है अब चलिए हम लोग editorial का discussion शुरू करते हैं जल्दी से तो आज का जो सबसे पहला editorial है वो है beyond the legal counsels predicament और यहाँ पे बोला गया है कि जो vulture remark दिया गया था हमारे solicitor general के द्वारा तो यह किस तरह से उनकी impatience को बता दूँगा कि इस पर editorial में क्या discuss किया गया है अगर आप देखोगे मानोगे तो यह जो editorial है उतना important नहीं है पर फिर भी यहाँ पर कुछ एक important चीज़े हैं जो मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर यह जो editorial है लिखने का sense क्या बना है तो यहाँ पर सबसे पहली चीज आ उपर सरकार क्या काम कर रही है और सरकार ने क्या-क्या action लिया है और जो भी मतलब एक तरह से blame करने की कोशिश कर रही थी कि आप लोगों को inaction जो रहा है उसको आपको ठीक करने की जरूरत है तो इसी में यहाँ पर जो solicitor general हमारे तुशार महता है तो उनका outburst हुआ था और काफी सारे remark किये है वल्चा remarks भी किये है जो जर्नलिस्ट के उपर में है तो यह हमारे लिए उतना important नहीं है यह आपको मैंने context बता दिया अब हमारे लिए क्या important है तो हमारे लिए solicitor general of India का जो post है वो काफी ज्यादा important है तो यहाँ पर हम लोग देखे सकते हैं यहाँ उन्ह है यह एक statutory post है और इनी के साथ जो additional solicitor general होते हैं उनका भी जो post आप जानते हैं वो भी एक statutory post है अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि आखिर कौन सा post है जो constitutional post है तो यहाँ आप देख रहे हैं कि article 76 जो है of the constitution of India इसमें attorney general of India को एक तरह से दिया गया है post और यहाँ आप कह सकते हो कि attorney general of India जो है यह एक constitutional post है तो आप इसको बिल्कुल आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है अब इसी हिसाब से कर आप देखोगे तो solicitor general का जो post है वो उतना जादा मतलब important नहीं रहता हां important तो obviously रहता है क्योंकि attorney general of India हर जगा present नहीं रह सकते है तो उस case में support करने के लिए solicitor general और additional solicitor general जो है उनका role रहता है तो यह हो गया basic particular editorial में जो हमारे लिए important information है वही और यहाँ पर बाकी जो discussion इन्होंने किया है वह एक तरह से target किया है इन्होंने solicitor general को और इसके अलाबा जो हमारी present government है उनको भी target करने का काम किया है तो यहाँ पर उन्होंने वही सारी चीज intelligence commission का देखिए लोग पाल देखिए central information commission देखिए national human rights commission commission इसके अलाबा election commission को देखो तो यह सारी चीजे जो है आप देख सकते हो कि इनको paper पे बहुत मतलब हम लोग मतलब सूर्मा के तरह हम लोग समझते हैं और बहुत strong organizations है अगर authority आप देखोगे तो पर अगर आप देखोग एक बार तो इससे होगा क्या benefit कि obviously आपका prelims तो cover होगा ही साथ के साथ मेंस भी हो जाएगा नाम आपको दिख रहा है तो obviously आप revise कर लो क्या ही जाएगा मतलब मुश्किल से 30-40 minutes लगेगा आप आराम से revision कर लोगे तो यह होगी बात अब यहाँ पर इन्होंने वही फिर से ची आपको मैंने बता दिया अब हम लोग चलते हैं next editorial पर तो यह जो editorial है यह commercial pharmaceutical industry के उपर में है और उसको किस तरह से हम लोग pharmaceutical industry जो है उसमें changes ला सकते हैं उसी को यहाँ पर इन्होंने editorial के form में discuss किया है अब आगे यहाँ पर सबसे पहले title देखते हैं और right time to shift pharma gears तो यहाँ पर पर बताया जा रहा है कि किस तरह से हम जो pharmaceutical industries है उसमें हम लोग research and development होता है और जो industry है उसमें क्या changes हम लोग ला सकते हैं तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि as a workable idea इन्होंने एक नया idea propose किया है तो यहाँ पर बोला है इन्होंने कि किस तरह से हम health impact fund को बना सकते हैं और यह जो कोशिश करूँगा समझाने की तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मतलब covid का जो case है उसके कारण हम लोग को पता है कि healthcare sector पर काफी जादा stress पर रहा है तो इसको handle करने के लिए इन्होंने वही बताया है कि किस तरह से health impact fund जो है एक तरह से possible institutional reform हो सकता है जिससे हम जो भी current regime है of the developing and market oriented pharmaceuticals का उसको हम लोग change कर सकते हैं अब यहाँ पर आप देखेगा तो information दिया है इन्होंने कि medicine जो है वो humanity का सबसे greatest achievement है और अगर आप देखेगा global market में तो pharmaceuticals जो है इसका worth around 110 lakh करोर है तो आप देख सकते हैं काफी जादा है और इसको अगर आप देखोगे तो 1.7% है of the world gross world product तो पूरे world product में 1.7% है अब यहाँ पर आगे इन्होंने बताया है कि 55% of this pharmaceutical spending जो है इसमें से 60 lakh करोर जो जाता है वो brand name products के लिए जाता है तो यह basic information इन्होंने दिया अब यहाँ पर इन्होंने बताया है commercial pharmaceutical research and development efforts के बारे में तो इन्होंने बताया है कि इन सारे जो efforts है इसको encourage जो reward करने की जरूरत है और यह reward कैसे होते हैं तो यह होते है earnings के थुरू और जो भी innovators एक तरह से product बनाते हैं और उसके जो sale होता है उसी से जो earning होती है वही इनका reward के तरह काम करता है तो आगे इन्होंने वही सारी चीज़े discuss की है कि बागी countries में किस तरह से यह मतलब implement होता है और कैसे वह earn करते हैं और patent के बारे में यहाँ पर इन्होंने discuss किया हुआ है कि यह जो patent earning है यहाँ पर होता कैसे है तो 20 year product patent मिलता है और यह जो है they are entitled to obtain in world trade organization member states जो भी world trade member organizations है उनको यहाँ पर 20 year product patent मिलता है और एक तरह से यह monopoly के तरह उनके लिए काम करने लगता है कि 20 years त major's or proper policy major's or what we do patent patent वाली तो उसको मतलब हम लोग चाहे है तो reproduce करके फिर इस्तमाल कर सकते है तो वह बाकी किसी और वीडियो के discussion में हम लोग अच्छे से देखेंगे अब यहाँ पर ही हम लोग concentrate करते है तो यहाँ पर एक temporary monopoly बन जाता है और इससे होता क्या है कि वह जो भी product है वह उन्हीं के पास एक मतलब medicines होते हैं वो काफी जादा unaffordable भी हो जाते हैं तो आगे यहाँ पर इनका discussion अगर आप देखेंगे तो इन्होंने वही बोला है कि किस तरह से R&D cost जो है वो काफी जादा होता है किसी भी medicine को बनाने में क्योंकि उसमें clinical trials भी होते हैं और बहुत सारी चीज़े involved होती हैं काफी सारे scientists involved होते हैं तो obviously होगा क्या कि यहाँ पर जो भी pharmaceutical research and development में जो भी scientists involved हैं वो क्या चाहेंगे तो maximum profit बनाना चाहेंगे तो इसी reason से जो भी medicine बनती है वो बहुत ही जादा expensive होती है initially और जब तक वो patent में रहता है जैसे ही वो फिर बात में patent उसकी खतम हो जाती है तो उस कर सकते हैं pharmaceutical R&D को पर हमें जरूरत है कि कुछ optimal changes लाने की जरूरत है अब यहाँ पर कौन से changes लाने की जरूरत है पहले हमें concerns पता होने चाहिए क्योंकि problem पता होगा तभी solution निकल पाएगा तो यहाँ पर तीन concerns इन्होंने बताये हैं पहला concern इन्होंने बताया है कि जो भी innovators हैं innovators motivated by prospect of large markup tends to neglect diseases यहाँ पर बताया क्या है कि अगर आप देखोगे तो जो भी research and development के innovators हैं वो क्या करते हैं वो उन diseases को neglect करते हैं जो कि poor people दोरा सफर किया जाता तो यहाँ पर वही है कि वो सारे diseases को neglect करेंगे और जो भी rich people की diseases होंगे उनके उपर काम करने की कोशिश तो यहाँ पर होता क्या है कि एक तरह से आप देखोगे तो neglected tropical disease जो है उसका आप देखोगे जो कि world health organization दोरा लिस्ट किया जाता है तो इसमें होता क्या कि अगर आप देखोगे तो बहुत over 1 billion people suffer करते हैं पर इसमें जो pharmaceutical industry का R&D है वो 0.3% ही होता है तो आप देख सकते हैं कि ज्यादा focus है ही नहीं तो पहला concern यह हो गया कि poor disease के उपर में poor man's disease के उपर में ज्यादा focus नहीं है दूसरा आप यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि large number of affluent or well-insured patients जो होते हैं तो यहाँ पर होता है कि उनके उपर ही एक तरह से focus किया जाता और जो भी new medicine ह है वह एक तरह से यही जो effluent patients है वही access कर पाते हैं तो होता कि काफी costly medicine रहता है और इससे भी क्या होगा तो जो भी poor people है उनके पास यह जो medicines है वह easily accessible नहीं हो पाएगा तीसरा point यहाँ पर देखते हैं third point यहाँ पर इनका कहना है कि जो भी आप देखोगे तो जो भी reward मिलता है in developing and developing this and providing the pharmaceutical products वह बहुत ही poorly correlated होता है with therapeutic values है ठीक है अब यहाँ पर इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि हम जानते हैं कि कोई भी चीज़ अगर मतलब किस्ण हो गनाया आप for example अगर मानते है कि कोई research development organization ने आपको COVID-19 का एक disease का एक वह दे दिया medicine दे दिया अब वह medicine आपको प्रव strategic value अगर देखो गया भी present scenario में काफी जादा है पर वह होगा कि अगर हम लोग ने उसको subsidize कुछ जादा ही कर दिया और जो मतलब around 100 रुपे की चीज़ को हम लोग ने एक रुपे में बीचना स्टार्ट कर दिया तो इससे होगा कि जो भी मतलब एक तरह से जो reward मिलना चाहिए है तो यहाँ पर इन्होंने एक ही solution मताया है कि health impact fund को किस तरह से use किया जाता है as an alternative जिससे जो भी pharmaceutical innovators है उनको reward भी मिल सके और उनको कोई दिक्कत ना है तो यह जो health impact fund है इसका काम क्या होगा तो यह health impact fund जो है यह वही है basically इसमें होगा कि इसमें पैसे डाल सकेंगे और होगा कि यही जो पैसे हैं जो fund होगा इसी को इस्तमाल करके innovators को और research and development को एक तरह से finance किया जाएगा और वही है कि obviously इससे होगा क्या कि जो भी मतलब for example अब कोई अगर person develop कर रहा है disease से disease के लिए कोई vaccine बना रहा है या कोई भी research and development कर रहा है तो इसमें होगा क्या कि इससे benefit क्या हो भी हो जाएगा उन लोगों को तो यह काफी अच्छा innovative step पान सकते हैं अब यहां पर आती है कि अखिर fund कैसे किया जाए इस particular health impact fund को तो यहां पर बोला जा रहा है कि government कर सकती है अगर government के पास पैसे है तो government willingly इसमें जो है fund contribute कर सकती है पर अगर government नहीं कर सकती हो तो उस case में क् international taxes के through किया जा सकता for example जैसे greenhouse gas emission का है tax को उसके उपर या carbon footprint का होता है तो यह सारी चीजों को use करके हम लोग यह जो health impact fund है इसको एक तरह से finance करने का काम कर सकते हैं तो आगे इन्होंने वही सारी चीजे छोड़ी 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 discuss की है कि innovators को एक तरह से नई strategy बनाने की ज जरूरत है therapies और diagnostics को बनाने की जरूरत है जो भी results हा रहे हैं उनको real time में monitor करने की जरूरत है तो यह सारी चीजों एक तरह से नई strategies करेंगे तो उनको health gains का achievement हो मिल पाएगा अब आगे यहां पर इन्होंने बताया है जो कि अगर आप global pandemic को देखो तो यह जो commercial pharmaceutical firms हैं इनका participation का यह कहना है कि health जो आपका health impact fund है वो काफी ज्यादा important हो जाता है क्योंकि अगर funding provide अगर सही से की जाएगी तो जो भी problem है उसको easily handle किया जा सकता है और tackle भी किया जा सकता है अब यहां पर for example उन्होंने COVID-19 का भी उन्होंने यही चीज़ बताया है कि अगर इस case में भी अगर हो product का develop करें और फिर उसके बाद उसको high sales करें उसका जो भी मतलब जादा price पे बेचने की कोशिश करें तो यह होगा एक तरीका और दूसरा यहां पर इनके पास thought process यह हो सकता है कि यह effective product बनाए और उसको deploy करें जिससे जो overall disease burden है उसको कम किया जा सके effectively और फिर obviously इससे जो जब disease कम हो जाएगा तो फिर बात में future में जो भी changes करना होगा वो कर सकते हैं तो यह ethical question है और इसके उपर ही depend करेगा कि आगे का future किस तरह से decide होता है pharmaceutical industry से related तो हमारा यह particular बहुत ही अच्छा editorial था इसको हम लोग ने discuss कर लिया अब next editorial पे चलते हैं तो इसके बाद दो छोटू articles है औ those seeking power and riches तो यह आप यहां से आपको मैं बताता हूँ कि इस particular जो यह जो editorial है या किस चीज से related है तो यहां अगर आप देख सकते हैं कि हम लोग जानते हैं कि hydroxy chloroquinin का use के बारे में बगला जा रहा है और हर जगा ऐसा कहा जा रहा है कि यह जो anti-malarial एक तरह से drug है इससे हम लोग जो भी COVID-19 patients है उसको treat कर सकते हैं पर obviously इसके उपर research चली रहा है और अभी finally एक तरह से decide नहीं हुआ कि क्या यह सही में काम कर रहा है या नहीं अब आपको मैंने news analysis के articles में अल्रेडी बताया हुआ है कि बहुत बहुत बारी अगर देखा जाए तो hydroxy chloroquine जो है वो काफी effective रहा है तो उन्होंने किस तरह का combination किया तो combination वही रहा कि तीन-चार हफते उन्होंने hydroxy chloroquine का एक तरह से dose लिया और इसके अलावा पीपी किट्स को अच्छे तरीके से पहन के और function किया तो वह negative ही रहे है उनको covid positive वह नहीं हुए तो हम कह सकते हैं कि मतलब effective रहा है पर वही है कि ह हर जगह ऐसा कुछ नहीं रहा है तो यहां पर इसी चीज़ को इन्होंने discuss किया है कि कि इस तरह से अगर आप देखोगे तो जो Lancet है जो सबसे most influential medical journal है इन्होंने एक तरह से बोला कि जो hydroxy chloroquine है यह इसका कोई benefit नहीं है अगर आप लोग है तो covid-19 patient को कोई फाइदा नहीं हो अगर देखा जाए तो बहुत जगह भी भी trials चल रहे हैं तो यहां पर हो क्या रहा है कि यह जो Lancet का एक तरह से हुआ है जो भी decision इन्होंने लिया है तो इनका कौन से basis पे लिया यही एक तरह से कटगरे में खड़ा हो गया और यही जो particular इस editorial का अगर आप देखोगे तो main concern रहा है main positive main point रहा है ठीक है अब यहां पर आगे इन्होंने वही सारी चीज़े discuss की हैं कि अगर आप देखोगे तो बहुत सारे organizations हैं तो वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग अपने image को सुधारने के लिए और वो लोग अपने achievement को दिखाने के लिए क्या करते हैं कि इस तरह की इस में क्या होता है कि मतलब focus हमारा होना चाहिए कि हम contribution कैसे कर रहे है particular किसी भी pandemic को handle या कोई भी disease outbreak को handle करने के लिए पर वही है कि कभी-कभी riches भी सोचने लगते हैं कभी-कभी फायदा ही सोचने लगते हैं तो यहां पर वही जरूरत इन्होंने end में बताया है कि कि किस तरह से जो हमारा जो influence है power, privilege, finance और politics का यह इतना होना नहीं चाहिए scientific process पर और जो scientific process का result है वो ज्यादा matter करता है rather than result तो कहने का यह ही मतलब हुआ कि अगर result सही आ रहा है तो वही matter करता है rather than जो changed और जो biased result है उसके ओपर तो इनका वही कहना है कि openness की काफी जादा जरूरत है in post-covid world जिससे हम लोग इस तरह के problems को handle कर सकें तो यहाँ पर layman language में आपको main जो आपका इस particular editorial का जो theme है वो मैंने आपको समझा दिया क्योंकि अगर आप इसको पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा points यहां से नहीं मिलेगा इसके बाद एक और छोटा सा article है और यहां पर देख सकते हैं इस editorial में बोला गया है कि the best way to revive sports activities is to make a cautious slow and low key start तो यहां पर basically कहा जा रहा है कि जो formula 1 का season है वो start होने वाला है जल्द ही और उसके बाद बोला जा रहा है कि 8 races होने वाले हैं इस particular calendar year में तो इसी को यहां पर इन्होंने बताया है कि किस तरह से sports activity आगे बढ़ने वाली है हम लोग अल्रेड़ी जानते हैं कि जर्मल football league जो Bundesliga है वो अल्रेड़ी start हो चुका है जबकि आने वाले समय में उसका जो proper जो प्रीमिर लीग है वो start होगा और वहां पर इनका यही कहना है कि हम लोग को मतलब जो भी sports activity है उसको start करने के लिए मतलब बहुत ही जादा carefully start करना है caution रखना है और जो भी अगर कोई भी किसी भी case में अगर हम देखते हैं कि कोई भी problem create अगर होता है तो उस case में हमें जरूरा है कि उस activity को तुरण सही restrict कर दिया जाए और जो भी person involved होंगे उ प्रूर करने की जरूरत है तो जरूरत इसलिए है क्योंकि बहुत सारे jobs है particularly इस sports activity से related होते हैं तो इस कारण से jobs को jobs ना खोए और उन लोगों के घर में भी मतलब खाना पीना बना रहे तो इस reason से जो भी उनके काम है उसको भी restart करने की जरूरत है हां but obvious है कि अब social distancing के norm है उस जो sports के activities है उसको promotion भी मिल पाए और धीरे धीरे वह वापस से back on track आपाए तो हमने हिंदू के editorials को देख लिया अब हम लोग इंडिया नेक्सपेस के दो editorials में नहीं हाँ पर include किया है तो उसको देखते हैं और यह जो particular editorial है इसी पर question आज का है आपका ठीक है mains का तो चलिए आ जो ही है कि यहाँ पर trade का जो एक अगर आप देखोगे तो उसको question mark बना हुआ है तो इन्होंने start ऐसे ही किया है कि अगर आप देखिएगा तो दोनों countries के बीच में तो वह दोनों countries अगर हम Australia का जभी नाम लेते हैं तो उनको as a cricket champions के थार पर ही नाम लेते हैं पहले हम जानते और काफी अच्छी rivalry हुआ करती थी इंडिया और स्ट्रेलिया के बीच में cricket में अगर उसके अलावा आप देखिएगा तो बहुत ही कम engagement हुआ करता था इन दोनों countries के बीच में खाली इनके पास अगर आप देखिएगा तो दोनों English language को share करते हैं और साथ के साथ common political values को share करते यही होता था पर समय के साथ क्या हुआ कि समय के साथ improvement आया in quality of communication और intensity of political, commercial, cultural, educational, technological, engagement between the two nations और अगर आप देखिएगा तो इंडियन डायस्पोरा वहाँ पे 7 लाख है total वहाँ पे 25 मिलियन का जो वहाँ पे population है वहाँ पे 7 लाख इंडियन डायस्पोरा है तो हम देख सकते हैं अब यह जो steps थे यह कल मैंने आपको already discuss करके बताया हुआ है news analysis में तो जिन्होंने news analysis देखा होगा उनके लिए यह एक तरह से division ही हो गया अब यहाँ पर आपको basic चीजे मैं आपको बता देता हूँ ताकि आपको question मैंने पूछा है वह आपको answer करने में कोई दिक्कत ना हो त ठीक है तो आप जरूर देखें कल का ही देखना है आपको कल का मतलब 5th of June का ठीक है अब यहाँ पर आगे आप देख सकते हैं कि defense or security cooperation में दोनों का जो मतलब countries हैं वो काफी जादा आगे बढ़ी हैं और काफी अच्छा कासा discussion भी हुआ है और even उन्होंने क्या किया है तो जो उनका strategic cooperation हुआ करता था उसको भी उन्होंने मतलब discuss तो कुछ नहीं किया पर obviously जो steps लेने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर mutual cooperation के दोरह इस particular danger को handle करने की कोशिश कर रहे है इसके लाव अगर आप देखेगा तो दोनों countries हैं जो कि India और Australia है तो इन दोनों का strategy collaboration है इनका other nations in the region के साथ भी काफी अच्छा रहा है जैसे जपान South Korea बेत नाम Indonesia तो obviously यहाँ पर कोशिश क्या करेंगे जो अगर multilateral level पर होगा तो यह सारी countries एक साथ मिलके काम कर सकती हैं अब यहाँ पर major highlight जो बताया जा रहा है submit का वो है कि किस तरह से secure करने की बात कही है इन्होंने जो इंडो Pacific water से उसको अब हम अल्री जानते हैं कि इंडो Pacific support agreement जिसको sign किया है जो कि होगा क्या कि यह offer करेगा दोनों armed forces को एक तरह से reciprocal access करने के लिए each other's military facilities and facilities seamless cooperation across the high seas तो यहाँ पर एक important point यह रहा इसके लावा आप देख सकते हैं जो third agreement था यहाँ पर cooperation in cyber and cyber enabled critical technology domains में भी किया गया है यह हो गया अब आगे यहाँ पर आगर आप देख स हैं कि RCEP का part हमारे prime minister ने मना कर दिया था पहुने से पर वही अगर आप देखेगा कि Scott Morrison है तो वह एक बहुत ही strong supporter है उन्होंने कोशिश भी किया था इंडिया को RCP में वपस लाने का तो यहाँ पर यह जो एक point है trades related या एक मतलब अभी दोनों के बीच में बड़ा gap की तरह क होना चाहिए तो कल के मैंने discuss किया था trades related काफी अच्छे तरीके से तो आप वहां पर देखिएगा कैसे मैंने वहां पर बताया है आपको कि किस तरह से जो ऑस्ट्रेलिया की companies है जो चाइना में based थे तो वह क्या कर रही है वह कोशिश कर रही है कि अब वहां से move out करें और move out क बताया है कि यहां पर जरूरत क्या है कि जो मतलब दोनों countries का देखेगा और India का especially देखेगा तो India fail कर चुकी है अपने domestic economy को rejuvenate करने के लिए और जो हमारा political rhetoric क्या रहा है self reliance के उपर में ही रहा है तो यहां पर हमें जरूरत क्या है कि हमें जरूरत है यह जो strategic partnership है दोनों countries के बीच में इसको बहुत बढ़ाने की और जो एक तरह से बातचीत करके जो trades related जो भी चीज़े है उसको sort out करने की तो आपको मेरे ख्याल से आपको idea लगया होगा इस particular editorial में क्या लिखा हुआ है कल के आप article के साथ बिलकुल इसको relate कर लेना और उसके बाद ही आपको एक future trade relation of these two countries तो यहाँ पर आपको करना क्या है यहाँ पर आपको पहली चीज़े आप start कैसे कर सकते हो तो obviously history वगएरा थोड़ा बहुत आप context दे सकते हो context के बाद आपको यहाँ पर highlight करना है जो भी agreement important agreement sign हुए है इंडिया और Australia के लिए के साथ में बीच में in the virtual summit और आगे आपक तो आगे का future trade relation है दोनों countries के बीच में इसको किस तरह से shape करने वाला है और क्या-क्या changes आने वाले है तो यह आपको 250 words में लिखना है PDF के form में भीजिएगा और बाकी जो आपको starting में बताया गया है जो भी चीज़े उसको आप rules and regulation को follow करिएगा और Hindu वाले student मेरे खाल से आपक capital confusion के बारे में तो हम जानते हैं कि अगर आप देखोगे जो NCR reason है that is national capital reason तो यहां का जो border है उसको close कर दिया गया during the pandemic और इससे हुआ कि हम देख सकते हैं कि जो भी मतलब वहां पर problems है वो काफी जादा grave problem में फस गया क्योंकि हम जानते हैं कि NCR का reason है उसमें क्या है obviously बाकी सा जो भी साथ के मिले हुए जो भी cities थे और आप कह सकते हो कि जो भी states थे वो काफी जादा वहां पर suffer भी उन्होंने किया तो इसका ही यहां पर इन्होंने discussion किया है कि इस तरह से borders के बारे में कि closer of border कितना effect किया है और NCR क्या यहां पर इन्होंने discussion एक तरह से किया है तो यहां पर कहने का मतलब है कि जो भी NCR region में जो भी states है वो जरूरत है कि unisum में काम करें unanimous decisions लें क्योंकि होता क्या है कि अगर डिली government कोई भी decision लेती है और उसको NCR में implement करने के कोशिश करती है तो जो भी बाकी states बाकी cities जो है जैसे for example गुरुगराम हो गया जो की हारानय में है फर important चीज़ है अगर आप NCR को consider करोगे तो यहां comprise क्या करता है तो दिली, गुरुगराम, फडिदाबाद इसको ही बोला जाता है और साथ के साथ अगर आप देखोगे तो उत्तर प्रिदेश का नोईडा और गाजियाबाद भी आ जाता है पर हुआ गया कि जब pandemic के कारण borders को दिक्कत होने लगी और वो घर के तरफ जाने लगे तो यही एक और close border हो गया था तो border का movement भी एक तरह से बंद हो गया तो यहां पर इनका वही कहना है कि अगर आप NCR region को देखोगे तो इसका extent जो है वो काफी जादा लंबा है काफी बड़ा है और यह एक unique region की तरह आप इस होगा तो obviously मतलब जो भी particular area का administration है वो easy तरीके से हो जाएगा और जो भी NCR के citizens है वो harass भी नहीं होगे और उनको life मतलब जीने में भी दिक्कत नहीं होगी और अगर आप maximum देखोगे तो maximum क्या होता है maximum NCR regions के जो outer areas में रहते हैं वो commuters होते हैं मतलब वो noida में रह रह रहे जो भी editorials थे उसको ठीक है और एक और request आप लोगों से यह रहेगी कि आप जो videos आ रहे हैं उसको जल्दी जल्दी आप लोग निप्टा लें क्योंकि मैं इतना तो जानता हूं कि अब number of views तो कम हो गए ही क्योंकि अब maximum लोग lazy हो जाएंगे क्योंकि उनको लगेगा कि 120 days है तो अब हमारे पास बहुत सारा time है पर आप यह सोचो कि जो person पढ़ाई कर रहा था और वही उसी मतलब लगन से वह पढ़ाई continuously करता है आने वाले 120 days के लिए तो उसकी probability जाधा हो जाएगी selection की राधर दना आपकी तो यहाँ पर समझने की जरूरत है कि आप लोग महनत जो कर प्रेलिम्स नहीं निकालना है मेंस भी है और इंटर्व्य होई है दोनों चीज़े है तो इसलिए preparation आपको और से holistic way में करने की जरूरत है तो चलिए अब हम लोग news analysis के वीडियो में मिलेंगे so stay safe and study hard